तो सतीश जी, ये जी ट्वेंटी का एक बड़ा वो और आ, मतलब जब यशवंत जी इस बात को कहे तो मुझे भी कहीं ना कहीं एक अंदर से लगा कि आप जी ट्वेंटी का इतना बड़ा आयोजन कर रहे हैं और वो व्यक्ति जिसने ग्रुप ऑफ़ 19 कंट्रीज़ 1999 में जो इसके संस्थापकों में एक रहा है, यशवंत जी को बुला लेने से तो मेरे ख्याल में इनका सम्मान ही बढ़ता। ये ये जो मैं मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूँ कि आ, कुछ भी कहें चीन के राष्ट्रपति नहीं आए हैं, पुतिन नहीं आए हैं, इससे रौनक तो थोड़ी चली गई है। मेरे दो प्रश्न हैं आपसे। एक तो यशवंत सिन्हा या खड़गे जी को इग्नोर करके क्या भारत मज़बूत होता है? दूसरा, आपको क्या कहीं लगता है कि यूएसए की कोशिश है कि भारत रूस चीन के सामने उसके साथ खड़ा हुआ नज़र आए? क्योंकि अमेरिका के लिए हम बड़ी बाज़ार हैं, साउथ साउथ एशिया में हम स्ट्रांग उसके साथ ही हो सकते हैं, लेकिन इन सारे उसमें भारत को क्या मिल रहा है? अमेरिका को तो ठीक है, अमेरिका को एक साथी मिल रहा है, अमेरिका को एक चाइना के अगेंस्ट, चाइना रशिया के अगेंस्ट कोई मिल रहा है, लेकिन हमें क्या मिल रहा है थोड़ा आप समझाएँ तो अच्छा रहेगा।
इसमें अगर हम का मतलब नरेंद्र भाई मोदी की कर दीजिए तो सब, सब साफ़ हो जाता है पहली बात। तो हम सिर्फ़ देश नहीं है, हम नरेंद्र भाई मोदी हैं और सब कुछ बिल्कुल कायदे से चल रहा है। पहली बात जी ट्वेंटी की जो वार्षिक मीटिंग होती है, ये समिट अक्सर नवंबर में होती है। लेकिन देश में नवंबर में चुनाव होने वाले थे तो उन्होंने सितंबर कर दिया, पहला ये हुआ। दूसरा, उन्होंने कहा कि इंक्लूसिव बना रहे हैं हम, लोगों को जोड़ रहे हैं। अगर लोगों को जोड़ रहे हैं तो लॉकडाउन क्यों कर रहे हैं भाई? यानी कि लोगों को जोड़ने की जगह उन्होंने जो कोशिश की है वो ये कि कैसे हर जगह, जैसे अगर आप हवाई जहाज़ में चलिए जो इंडिगो है, कहते हैं ये ऐप नरेंद्र मोदी जी ने बनवाया है, इसका इस्तेमाल कीजिए। इस हद तक नरेंद्र मोदी मोदी जी का नाम हर एक के पास जाना है। उनका नाम हम सभी जानते हैं, वो हमारे प्रधानमंत्री हैं, हर बच्चा जानता है उनका नाम, लेकिन उनका नाम रोज कहना चाहिए ये अलग तरह की बात है। अब ये जब भी कोई आदमी सत्ता में आता है, उसकी अपनी कुछ पसंद होती है, कुछ उसका अपना हिसाब, एक स्टाइल होता है। तो ये हमारे प्रधानमंत्री का स्टाइल है कि जो भी बात हो, कोई मंत्री बात करे तो ये पहला शुरू करे कि मैं जो भी हूँ प्रधानमंत्री के नाम पर हूँ, उनके नाम लेके बोले, अंत में उनकी वजह से हो रहा है ये भी बोले। तो ये जो एक नई परंपरा शुरू हुई है, इसमें डेमोक्रेसी नहीं है। अगर आप अमेरिका में देखिए, किसी जो सेक्रेटरी किसी विभाग का बोलता है, वो ठीक है, वो बोलेगा बाइडन सिर्फ़ बोलेगा, फिर बोले बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ऐसा कर रहा है, ये नहीं बोलेगा प्रेसिडेंट जो बाइडन ने ये कहा है, ये उसके नेता ये हैं, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन ये कर रहा है। हर जगह हमेशा बात होती है, बराबरी के बीच में एक नेता खड़ा होता है अक्सर, और हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। आज की तारीख में जब भी मैं सोचता हूँ हम किसके ज़्यादा करीब है तो मुझे 1930 के आसपास का जर्मनी हमेशा याद आता है। जितनी चीज़ें हो रही हैं उनका एक ना एक जो एक सिंबॉलिक तरीके से देखें तो हमें याद दिलाता है 1930 से 45 के बीच में जो जर्मनी था, किस तरह चीज़ें बढ़ती गई, किस तरह एक आदमी की इमेज बढ़ाने के लिए व्यवस्था ने क्या क्या नहीं किया। तो अगर आप देखें जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी जैसे यशवंत जी ने कहा, ये फॉरेन मिनिस्टर्स की, ये फाइनेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग थी, वो धीरे धीरे इवॉल्व हो गई समिट के लेवल पे। आज की तारीख में भारत का नंबर उनके 20 जो देश हैं 20 देश कौन कौन से हैं? ईयू एक प्लस उन्नीस, और ईयू के तमाम देश आते हैं साथ में, लेकिन प्लस उसके जो, उसका जो संगठन है वो ईयू प्लस उन्नीस का है। उस 19 में भारत जो है, भारत की आमदनी प्रति व्यक्ति सबसे कम है। जो दूसरा देश भारत के ऊपर है उसकी ढाई गुना ज्यादा भारत से है। तो भारत का नंबर पीछे इसलिए आ रहा था कि भारत सबसे छोटा देश था। भारत अगर कहता है कि हमारी जीडीपी ज्यादा है, लेकिन जीडीपी के सामने प्रति व्यक्ति जीडीपी बहुत बहुत कम है, सबसे कम है, बीसवें नंबर पे आप हैं। तो इस, इसकी जो अभी जो हम कर रहे हैं आज की तारीख में, जो आ, हमारा स्वागत हुआ हमारे प्रधानमंत्री का व्हाइट हाउस में, उसके लिए हमने बोइंग से डील की, बोइंग से डील करनी पड़ी, बोइंग को लेकर के हमें वहां जगह मिली। जो हमारा स्वागत हुआ फ्रांस में और इंग्लैंड में, उसके लिए हमें एयरबस की डील करनी पड़ी।
सत,
तो ये सारी चीजें हो रही।
सतीश भाई सतीश भाई साहब, अब ये बताइए कि जैसा लखन जी कह रहे हैं, मतलब अब ठीक है वो डिप्लोमेट रहे, फॉर्मल डिप्लोमेट रहे हैं, उनको एक रिस्ट्रेन भाषा में करना है, लेकिन अगर भारत में हम इतने लोगों को सोने चांदी की थाली में खाना परोस रहे हैं तो हम क्या शो कर रहे हैं?
जी
मतलब एक तरफ आप जीडीपी में वो लिस्ट निकली है, जैसा आपने बताया सबसे नीचे के पायदान पे खड़े हैं, और एक तरफ हम सोने और चांदी की बनी हुई थाली मतलब कटलरी में खाना परोस रहे हैं। मैं एक चीज ये, दूसरा एक मेरी मेरी एक दर्शक है वो आपसे डायरेक्टली पूछ रही हैं, उनका कहना यह है, it is Satish sir good morning, उनका कहना है वॉशिंगटन पोस्ट ने एक आर्टिकल लिखा सितंबर सात में, उसने कहा G twenty is only a marketing exercise for Modi ji.
देखिए ओके। जी गुड मॉर्निंग।
दूसरा उन्होंने कहा है कि यूएस प्रेस सेक्रेटरी ने एक्सप्लेन किया है टू यूएस रिपोर्टर्स कि यूएस सरकार चाहती थी, बाइडन साहब चाहते थे कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जी ट्वेंटी के बाद उनकी, but PMO did not agree. तो बाइडन साहब ये आ, मतलब यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे हैं क्योंकि पीएमओ अग्री नहीं किया, वियतनाम में जा रहे हैं, यहाँ से वहां पे करेंगे। मैं दोनों चीजों पे, हम लोग अमेरिका अमेरिका चिल्ला रहे हैं, लेकिन अमेरिका में तो उनका जो प्रेस है या उनके जो सांसद हैं वो तो इस तरह से इसको नहीं देख रहे हैं। और वो चांदी सोने की थाली की भी बात जरा कर दीजिएगा।
देखिए, जब एक जब एक अमीर आदमी किसी को बुलाता है जो उसके आसपास का होता है, उसे समोसा खिला दे तो बहुत खुश होकर चला जाता है। जो वही अमीर आदमी गरीब आदमी आता है तो कोशिश करता है, कितनी उसके लिए कोशिश करता है उसको खुश करने की, व्यंजन बनाता है, छप्पन व्यंजन बनाता है। तो जब अमेरिका में रूजवेल्ट थे राष्ट्रपति और ब्रिटेन के वहाँ के महाराजा गए, किंग और क्वीन गए, तो उनको उन्होंने हैमबर्गर खिलाया।
उस तरह रखा कि जैसे अमेरिकन रहते हैं, उनको कोई ज़रूरत नहीं पड़ी बहुत स्वागत करने की, क्योंकि अमेरिका में ताकत थी। जिनके पास ताकत नहीं होती है, कमज़ोर होते हैं, वो दिखाते बहुत ज़्यादा हैं। हमें लग रहा है हम दिखा रहे हैं बहुत कुछ कि हम बहुत अमीर है, बहुत हमारी जीडीपी पर कैपिटा सबसे नीचे है, लेकिन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो जो कहा है वॉशिंगटन पोस्ट ने कि मार्केटिंग एक्सरसाइज सिर्फ़ मोदी की है, ये भारत की नहीं है। भारत की तो करनी चाहिए, लेकिन इसमें भारत बहुत कम है और हमारे प्रधानमंत्री बहुत ज़्यादा है। हमेशा उसका एक होता है जो दायरा है वो सौ का होता है, इसमें जो है नब्बे हमारे प्रधानमंत्री हैं, दस भारत है। और जितनी चीज़ें उन्होंने कही हैं अभी भी, अब मुझे जब सुनता हूँ जो उनके गोदी मीडिया के जो महारथी हैं उन सबको, वो कहते हैं वसुधैव कुटुंबकम नहीं कह भी नहीं सकते, कहते हैं वासुदेव कुटुंबकम। ये वासुदेव जी कौन है भैया? उनसे पूछिए आप। वसुधैव कुटुंबकम कहना नहीं आता है जो हमारे महारथी हैं टीवी पे बैठने वाले, ये नहीं है। हमारे जो चीफ कोऑर्डिनेटर हैं वो भी नहीं कह पाते वसुधैव, वो कहते वासुदेव कुटुंबकम। ये वासुदेव जी कौन है? कृष्ण जी के पिताजी रहे होंगे या जो भी रहे होंगे, ये वसुधैव तो नहीं हुआ ना भाई। अच्छा, दूसरी बात, तो ये मार्केटिंग एक्सरसाइज बिल्कुल सिर्फ़ मार्केटिंग एक्सरसाइज ही है। भारत की अपनी जगह है दुनिया में, उसकी वजह है हमारी हर पांचवा आदमी दुनिया में भारतीय है। उसके अलावा भारत एक बहुत बड़ा देश है, चीन के बराबर आबादी हमारी होगी, उससे हम आगे चले गए हैं। लेकिन जो हमारा नेतृत्व रहा है, देखिए जब नाम के जमाने में जब नेहरू जी गए अमेरिका, उनको रिसीव करने कौन आया था? प्रेसिडेंट केनेडी और मिसेस केनेडी एयरपोर्ट पे उनको रिसीव करने आए। और जब उसके बाद के लोग जाते हैं तो उनके लिए प्रोटोकॉल हो जाता है, क्योंकि नेहरू की अपनी इमेज ऐसी थी। मैं इसमें नेहरू और उनसे मैं कोशिश नहीं कर रहा हूँ जोड़ने की, लेकिन देश की छवि बनाने के लिए हमें देश में ऐसा कुछ करना पड़ता है कि लोग हमारी प्रतिष्ठा करें। तो नेहरू जी का उनका जो स्टेचर था, जब वो गए फ्रांस गए तो देगाल साहब खुद एयरपोर्ट पे आए उनसे मिलने के लिए, रिसीव करने। उनका स्टेचर इतना बड़ा था। आज हमारे नेताओं का स्टेचर हो गया है, वो प्रोटोकॉल से उनको रिसीव किया जाता है। ये बहुत बड़ा फर्क है, पहली बात। जब नाम हुआ था तो मैं भी वहाँ था, मैंने भी देखा था जब इंदिरा जी ने फिदेल कास्ट्रो को रिसीव किया तो मैं वहाँ था। फिदेल कास्ट्रो का जो डील डॉल था वो मुझसे कम से कम, मुझे लगता था मुझसे दस गुना है, मैं दुबला पतला उस जमाने में था। लेकिन जो एक आप देखा होगा, अगर किसी को याद भी हो, जिस तरह से कास्ट्रो ने रिसीव किया, इंदिरा जी ने रिसीव किया कास्ट्रो को, कास्ट्रो ने उसका रिस्पांस दिया, वो अपने आप में एक प्रतिष्ठा की बात थी। मैं आपको एक और बात बताऊँ, जब इंदिरा जी का की हत्या हुई उस दिन मुझे रात में अमेरिका में था मैं, जगाने वाला एक अफ्रीका का था। उसने क्या कहा कि you know he was वो रो रहा था। उसने कहा कि हमारे नेता चले गए। अफ्रीका के लोग उनको अपना नेता मानते थे, इंदिरा जी को। तो हमारी भारत की प्रतिष्ठा ऐसी थी कि लोगों में एक दिल से चाहते थे नेहरू जी को, इंदिरा जी को। उसके बाद से वो बात खत्म हो गई। इंदिरा जी के बाद हमारे नेताओं ने वो ये एक एक इमेज होती है कि भारत का नेता दुनिया का नेता बन सकता है, तीसरी दुनिया का, वो नहीं हो पाया। लेकिन कई चीजें इसमें हुई हैं ऑफिशियल टोन में। देखिए ऐसा है, अमिताभ कांत हमारे सहपाठी भी हैं और बहुत अच्छे ब्यूरोक्रेट साबित हुए हैं। और आज अगर ब्यूरोक्रेसी का नाम लीजिए तो उनका नाम पहला आता है। हमारे जेएनयू के सहपाठी भी हैं। हम लोगों ने उनकी उन एक उनमें कुछ चीजें हैं, उन्होंने इनक्रेडिबल इंडिया शुरू किया, उनको पैकेजिंग बहुत करनी अच्छी आती है, तो ये एक पैकेजिंग का हिसाब है, वो की गई है। लेकिन जब लोग जाएँगे यहाँ से तो क्या कहेंगे, दिल्ली में लॉकडाउन था। किसी भी देश में कभी भी किसी भी समिट के लिए कम से कम जो यूरोपियन देश हैं, जो ओईसीडी के देश हैं, वो लॉकडाउन नहीं हुआ। मुझे पता नहीं कि इंडोनेशिया में हुआ था कि नहीं हुआ था, लेकिन किसी भी जो संभ्रांत देश है वह कभी लॉकडाउन किसी भी चीज के लिए नहीं होता है। जैसे मल्होत्रा साहब ने कहा, चीज चलती रहती है, उसका रास्ता बना दिया जाता है। तो जब तक सरकार को लोगों से इतना दूर करने की जो बात है वो बहुत बड़ी मुश्किल चीज है। ये सारी सारी बात इसलिए है, दो चीजें इसमें हैं कि हमारे प्रधानमंत्री की मार्केटिंग देश में कैसी हो, कि वो विश्व गुरु है नहीं है, उसके अलावा है कि वो दुनिया के नेता हैं। अभी आपने देखा जब हमने क्लिपिंग देखी, जब बाइडेन साहब आ रहे थे मोदी जी के साथ, वहां भी एक जो है एक दादागिरी है, हम चल रहे हैं साथ में, वो उससे हमारी प्रतिष्ठा बढ़ती नहीं है। जो ह्यूमिलिटी में जो प्रतिष्ठा बनती है वो ब्रेगाडेसियो में नहीं आती। ये बात जो है आज कहीं ना कहीं वहीं खो गई हमारी समझ में। अब दूसरी बात की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो बहुत महत्वपूर्ण बात है। जब नरेंद्र भाई गए थे व्हाइट हाउस, तो व्हाइट हाउस की परंपरा है कि वहां पूरी free free wheeling press conference होती है राष्ट्रपति के साथ। भारत ने उसको ब्लॉक किया, उनका सिर्फ एक सवाल लेंगे। तो ये जो है प्रेस से डरने की जो बात है, ये हमारे आज की सरकार के जीन्स में आ गई है। और हमें फिर नेता ऐसा चाहिए आगे जो राहुल की तरह हो, जो प्रेस के सामने उस तरह आता है जैसे कि आना चाहिए। अमेरिका का राष्ट्रपति रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, उसमें उसका जो स्पोक्स पर्सन है वो रोजाना बैठता है और कभी-कभी खुद भी आता है। ये उस डेमोक्रेसी का एक, एक बहुत बड़ा हिस्सा है। एक और बात समझिए, अमेरिका का राष्ट्रपति हर साल आठ घंटे न्यूयॉर्क टाइम्स के एडिटर्स की कॉन्फ्रेंस बैठता है, न्यूयॉर्क टाइम्स के दफ्तर जाता है। ये परंपरा पिछले पचास एक साल से है। अमेरिकन राष्ट्रपति न्यूयॉर्क टाइम्स के एडिटर्स के दफ्तर में जाके आठ घंटे बिताता है हर साल में एक दिन, क्योंकि उसको उसको इसका एक जिम्मेदारी है, एक, एक संस्था बन गई है न्यूयॉर्क टाइम्स की।
और हर राष्ट्रपति उसको स्वीकार करता है। ट्रंप ने क्या किया एग्जैक्टली पता नहीं, लेकिन उसने भी बात उनसे जाके की थी। चारों साल की कि नहीं मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन ये एक परंपरा है। दूसरी परंपरा आप देखा होगा कि जो व्हाइट हाउस जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की मीट होती है, जिसमें कि सबके ऊपर किस तरह की व्यंग वगैरह होते हैं, तो यानी कि इससे जो है एक डायलॉग चला रहता है। ये नहीं भी कह रहा परफेक्ट हो जाता है, लेकिन एक डायलॉग जो है जनता और सरकार के बीच में, नेता के बीच में बना रहता है, वो बिल्कुल नौ साल से खत्म हो गया है। आज की तारीख में सिर्फ ब्रॉडकास्टिंग चल रही है। तो ये बात तो सही कही है कि ये मार्केटिंग एक्सरसाइज है और इस ये बनाया गया सितंबर में इसलिए कि इससे असर पड़ेगा नवंबर के इलेक्शंस में। सारी की सारी जो भूमिका ये है कि हम सबसे महान हैं, हम विश्वगुरु हैं, हम विश्व के नेता हैं, ये जो बात है इससे हमारी प्रतिष्ठा कहीं भी बढ़ नहीं रही है। ये मेरा दुख इस बात का है। लेकिन इसके साथ जो चीजें हुई है, जैसे मेहरोत्रा साहब ने कहा, आपने शोकेस किया, ठीक है, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, स्वागत किया, ठीक है, लेकिन जब आप स्वागत आउट ऑफ द वे जाके करते हैं, जो कि नॉर्मल परंपरा से बाहर है, तो लोग सोचते हैं ऐसा आप क्यों कर रहे हैं, आप क्या चाहते हैं। तो वो बात जो मैंने आपसे कही कि अमीर आदमी जब किसी मिलता है तो उसको नॉर्मली देखता है, जब गरीब आदमी अमीर को बुलाता है तो उसके लिए कारपेट, रेड कारपेट बिछा देता है। तो कुछ ऐसा लग रहा है सही मिला के। लेकिन तीसरी बात हमारी ये है कि इसमें जो जितने भी उन्होंने मूल्य की बात की, सस्टेनेबिलिटी की, क्लाइमेट वगैरह की, वो दुनिया से तो हो सकती है, हमारे देश में हो रहा है क्या?
और
क्या हमने देश में सस्टेनेबिलिटी की बात की है, गरीबी दूर करने की बात की है? वो नहीं कर रहे हैं। हम दुनिया में वो बात कर रहे हैं, उसको देश में तो लगा लें। चौथी बात यह है कि हमारी अर्थव्यवस्था की बात हो रही है कि हम आठ परसेंट पे चल रहे हैं, उस पर आप ये देखिए, ये जो अपने आप में जो स्टैटिस्टिकल एक जगलरी हो रही है, हमारी इनकम के दो तरीके होते हैं जानने के, एक तो होता है इनकम के बेस पे, एक्सपेंडिचर के बेस पे। अभी इनकम बेसिस पे हमारी जो ग्रोथ रेट है करीब आठ से कुछ कम है, आठ परसेंट से, लेकिन एक्सपेंडिचर पे डेढ़ के आसपास है। हर देश दोनों को मिला के बात करता है। मिला के देखिए हमारी ग्रोथ रेट साढ़े चार परसेंट है और हमें कहना कि हम आठ पे चल रहे हैं, ये अपने आप में अपने आप को भुलावा देना है। ये छलावा अपने आप से है, किसी और से नहीं है। और ये आज की तारीख में नौ साल से एक परंपरा चल रही है कि स्टैटिस्टिकली जो है अपने आप को हम कितना बढ़ा चढ़ा के दिखा सकते हैं, दिखाएं। उससे हम कई बार भूल जाते हैं। जब मैं भी कुछ करता हूँ, एक बार मुझे भी लगा कि मैंने सोचा अपने आप बढ़ा चढ़ा के बोलूंगा, फिर मैं भूल गया कि मैं वो नहीं हूँ जो बोल रहा हूँ। देश के भी साथ ऐसा होता है। जब हम बचपन में ऐसी बातें की हैं। आनंद जी।
सतीश जी, एक प्रश्न है आपसे, एक और, एक कमलेश तिवारी हैं, वो प्रश्न पूछ रहे हैं।
जी।
वो कह रहे हैं, sir, is the world getting the vibes that India is no longer a democracy? Lockdown in Delhi, no press conference, marketing of Modi, opulence by the poorest member country. एक हमारे कमलेश तिवारी, उनका कहना है कि ये इन सब करने से क्या कहीं बाहर में जो हम विश्व गुरु विश्व गुरु कह रहे हैं उसका उल्टा असर तो नहीं हो रहा है?
देखिए, जहाँ तक लोगों की बात है, एक छवि की बात है, हर जगह सवाल ये हो रहा है कि भारत में ऐसा क्यों हो रहा है। आपको याद होगा एक समय में न्यूयॉर्क टाइम्स के नाम पे एक पूरा फ्रंट पेज हमारे प्रधानमंत्री के नाम पे छाप दिया गया, एडिटोरियल भी छाप दिया गया। तो न्यूयॉर्क टाइम्स को कहना पड़ा उनके रिपोर्ट की ये हमारा एडिटोरियल नहीं है। इस हद तक की बातें हुई है, आपको अगर याद हो तो। तो यानी कि एक जो छद्म जो है दिखाने के लिए कि हम बहुत महान हैं, बहुत बड़े हैं, उसमें जितना भी हो सकता है वो सब किया जा रहा है। वो सीमा के बाहर चला गया है। हर जगह इससे हमारी छवि धूमिल हुई है, उसमें कोई दो राय नहीं। लोगों में देखिए जो परसेप्शन बनता है वो इन चीजों से बहुत बाहर हो जाता है। हम कितनी कोशिश करें दबाने की, वो चीज़ छिपती नहीं है। तो लोगों में जो परसेप्शन है, जब आदमी कोई बढ़ बढ़ के आगे बोलता है तो आप क्या सोचते हो उसके बारे में? तो हमारी इमेज कुछ ऐसी बन गई जो आदमी कुछ बढ़ बढ़ के कोशिश कर रहा है दिखाने की मैं भी कुछ हूँ, जबकि हमारी, हम गरीब थे लेकिन हमारी प्रतिष्ठा थी, हमारे सोचने के ढंग पर प्रतिष्ठा थी, लीडरशिप प्रतिष्ठा थी। जब भारत 1960-65 में अमेरिका की झ-, उसका झगड़ा रूस से था, हमसे नहीं था। हमने अलाई किया रूस से तो अमेरिका ने कहा ठीक है हम झगड़ा करेंगे, पाकिस्तान बना देंगे, वो उनकी अपनी फॉरेन पॉलिसी का हिस्सा है। लेकिन जो व्यक्तिगत जो एक देश के नाम पे, सोचने के नाम पे, वो बात खत्म कभी नहीं हुई। मैं आपको बताऊं, 1980 के आसपास हमें विश्व बैंक के चीफ इकोनॉमिस्ट ने कहा कि भारत के इकोनॉमिस्ट दुनिया के सबसे अच्छे इकोनॉमिस्ट में से हैं। उस जमाने में हमारी प्रतिष्ठा ऐसी थी कि वो लोग सब मानते थे कि जो भारत के इकोनॉमिस्ट बनते हैं पीएचडी वाले, स्टैटिस्टिक्स और इकोनॉमिक्स दो विषयों में हमारी महत्ता थी कि हमारे लोग बहुत अच्छे हैं, मतलब फर्स्ट ईयर में हैं। उनमें से नोबेल लॉरिएट दो हुए हैं अभी तक, लेकिन हमारी दो, उस टीयर को माना जाता था। अब ये हो गया है कि हमारे जितने भी आंकड़े हैं सब पे सवाल खड़े हो गए हैं। हमारे आंकड़ों पर सवाल खड़े नहीं होते थे। हम खुद ही, मैंने कितने हर सरकार के खिलाफ देखा कि कौन आंकड़ा कैसा है, हमेशा उसकी कोशिश की दिखाने की क्यों गलत है, लेकिन वो, वो दिखाने के लिए तो हम अच्छा करना चाहते हैं। आज की तारीख में ये हम जानते हैं तथ्य क्या है, उसको छुपाना चाहते हैं। ये इतना बड़ा फर्क हो गया है। तो जो जी ट्वेंटी है, देखिए मार्केटिंग एक्सरसाइज है पार एक्सेलेंस। जी ट्वेंटी जो है प्रधानमंत्री की प्रतिष्ठा के लिए बनाया गया है, लेकिन उसका नतीजा उल्टा निकलेगा। जी ट्वेंटी से इसको बनाया गया, इलेक्शन का एक मुद्दा बनाया गया है जिससे कि लगे कि वही सबसे आगे हैं, वो चल रहा है। लेकिन जो ये जितने मुद्दे हैं कि ये इंक्लूसिव है, मेरे हिसाब से नहीं है। इंक्लूसिव तब होता है जब दिल्ली के लोगों से वो आके लोग मिलते, जब दिल्ली के लोगों पर बंदिश ना होती, तब उसको हम इंक्लूसिव मानते। आज की तारीख में इंक्लूसिव सिर्फ एक दावा है और बाकी चीजें जो हो रही हैं उससे बहुत अलग है।
मैं एक चीज और जरा आपसे इसलिए पूछ लूँ क्योंकि चलते चलते एक तो मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करूँगा, लेकिन जब इस बार जो बाइडेन साहब आए हैं तो इसमें तो कोई माने चाहे ना माने दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी बोला जाएगा, क्योंकि तो अमेरिका का प्रेसिडेंट को ये कहना कि नहीं नहीं सबसे ताकतवर आदमी। दो बातें हुई, एक तो उनको लेने हमारे स्टेट मिनिस्टर वीके सिंह साहब गए।
तो एक तो आपसे ये पूछना है कि अभी जो साउथ अफ्रीका में हुआ था कि सिर्फ़ कैबिनेट मिनिस्टर आए थे, फिर उन हमारे प्रधान जैसा कहा गया वहाँ की स्टोरी कहती है, साउथ अफ्रीका की एजेंसीज हैं वो कह रही हैं कि मोदी जी उतरे नहीं, फिर डिप्टी चीफ प्राइम मिनिस्टर को आना पड़ा और तब वो जहाज़ से उतरे। तो एक तो जो बाइडन साहब ने ये कुछ नहीं किया। दूसरा एक इस पे कोई कमेंट नहीं, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि मिसेस बाइडन किन्हीं कारणों से नहीं आई हैं, वो कोरोना नहीं है, कोरोना तो दुनिया में कहीं नहीं हो रहा है, केवल उनकी पत्नी को है, लेकिन उन्होंने भारत नहीं आना किन्हीं और कारणों से जो डिप्लोमेटिक नहीं है मना किया। उस पर हम लोग का कोई कमेंट नहीं है। मैं जरा वीके सिंह साहब वाली बात समझना चाह रहा हूँ। ही डजंट मीन उन्होंने कोई फर्स्ट नहीं किया, वो ठीक है जो आया है ठीक है।
देखिए देखिए, अमेरिकन प्रेसिडेंट को इन चीज़ों को फ़र्क पड़ता नहीं, वो अमेरिकन प्रेसिडेंट ही रहेगा। अगर उसका स्वागत आप नहीं करोगे ठीक से तो उसका असर बाद में आता है, जो पॉलिसीज़ होंगी उसमें दिखेगा। लेकिन फर्स्ट कौन करता है? फर्स्ट वो होता है जिसके पास कुछ और ताकत नहीं है। कमज़ोर लोग ज़्यादा फर्स्ट करते हैं, जो मज़बूत लोग हैं उनको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत ही पड़ती नहीं है। तो जैसा देखा आपने, जिस तरह जेनेट येलन ने हाथ मिलाया प्रधानमंत्री से, उसमें एक एक उत्सुकता थी आगे, क्योंकि उनका रोल ऐसा है, हेड हेड ऑफ़ स्टेट एक स्टेप अहेड होता है, उसको उन्होंने उस तरह ट्रीट किया। और जितने लोगों से मिले हैं, अगर आप देखें बॉडी लैंग्वेज, हमें हमारी बॉडी लैंग्वेज में ये है कि हम कुछ हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज ये है कि जेंटलमैनली है या सिविल है, ये थोड़ा सा फ़र्क हो जाता है। और जहाँ तक कोई रिसीव करता है वो प्रोटोकॉल की बात है। प्रोटोकॉल में आमतौर पे फॉरेन मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्ट्री का एक डेजिग्नेटेड आदमी होता है जो रिसीव करता है, तो वो वो सब ठीक है उस हिसाब से। लेकिन अगर आप दिखाना चाहते हैं आपका रिश्ता अच्छा है, मुझे लगता है ऐसे इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ उनको उस लेवल पर रिसीव नहीं किया गया अमेरिका में, तो उसको रेसिप्रोकेट उन्होंने किया है। ये चलता रहता है डिप्लोमेसी में, हमें इसमें कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते थे कि अमेरिकन राष्ट्रपति को हम आगे ले चलें, जैसे जॉन जॉन केनेडी चले गए अपनी पत्नी के साथ नेहरू को रिसीव करने, अगर आप जाते तो आप एक दूसरा माहौल खड़ा करते। लेकिन यहाँ वो बात नहीं है, यहाँ ये कहना है कि हम अमेरिका से बड़े हैं। देखिए जी ट्वेंटी का मुद्दा क्या है कि हम अमेरिका, रूस, चीन सबसे बड़े हैं क्योंकि हम प्रेसिडेंट उन सबके हैं। अब ये आप देखिए मैसेज क्या हो रहा है, जो बेसिकली सटल मैसेज ये है, इसीलिए रूस और चीन के लोग नहीं आए। वो इस बात रू, रूस के तो आ नहीं सकते थे क्योंकि उनके खिलाफ वारंट है, उनके खिलाफ जो इंटरनेशनल कोर्ट का वारंट है तो वो निकल नहीं सकते। वैसे हिंदुस्तान को कोई मुश्किल नहीं थी, लेकिन वो ऐसी सिचुएशन क्यों बनाई जाए। जो चीन का है वो पूरी तरह डिप्लोमेटिक है। वो ये कहने के लिए कि भाई तुम प्रेसिडेंट बनना चाहते हो तो हम नहीं बनने देंगे तुम्हें प्रेसिडेंट। तो चीन और रूस दोनों की वजह अलग अलग है, लेकिन एक सटल मैसेज ये है कि तुम कहना चाहते हो कि तुम बहुत बड़े प्रेसिडेंट हो, हम नहीं मानते।
तो वो वो संदेश जो है लोगों को जानना चाहिए कि ये जो उनका न आना अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस न बुलाना अपनी कमज़ोरी ज़ाहिर करता है, लॉकडाउन रखना दिखाता है कि हम वाकई अभी इस काबिल नहीं हुए हैं कि जनतांत्रिक जो ढांचे में कहीं काम कर सके। लॉकडाउन किसी डेमोक्रेसी में नहीं होता, ये होता है डिस्पोटिक अफ्रीकन स्टेट में हुआ करता था। वहाँ भी अभी चीज़ उतनी नहीं होती क्योंकि वहाँ विकास बहुत हो गया है। अब ये याद रखिएगा, अफ्रीका में चौवन देश हैं और एक 140 करोड़ लोग हैं। उनकी जो आबादी आमदनी है अफ्रीका की, भारत से दो डॉलर ज़्यादा ही है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की। तो हम ये, हमारा जो देश है उसकी आमदनी अफ्रीका के बराबर है और अफ्रीका की आबादी हमारे बराबर है। तो अगर कल आप कहेंगे तीसरे हैं, अफ्रीका कहते हैं हम अफ्रीकन यूनियन बन गए हैं, तो हमसे आगे रहेगा अफ्रीका। ये भी याद रखना चाहिए।
जी जी।
तो ये संदर्भ हमेशा हमारे सामने रहना चाहिए। लेकिन जिस तरह से आप अपनी अपना डंका बजा रहे हैं, ज़रूर बजाएँ, अच्छी बात है। हमें अच्छा लगता है भारत का नाम अच्छा हो, हमें अच्छा लगता है हमारे प्रधानमंत्री की बहुत सराहना हो, उनकी उनकी बहुत उनका आदर हो, दुनिया में प्रतिष्ठा बने, वो बहुत अच्छी चीज़ हमें लगती है। लेकिन जब हम ऐसे छोटे छोटे काम करते हैं जिनसे सब, जो सटल मैसेज है जो लोग समझते हैं, वहाँ कहीं कुछ चूक हो जाती है हमसे। तो हमारी सद्भावनाएँ जी ट्वेंटी के साथ बिल्कुल हैं, हमारी सद्भावनाएँ इंडिया लीडरशिप के साथ भी हैं, लेकिन जो छोटी छोटी बातें हैं, इसका पॉलिटिकल इस्तेमाल करना, इसका मार्केटिंग के लिए इस्तेमाल करना, इसका जिस तरह भारत ने इस्तेमाल किया, किसी ने कभी नहीं किया है, क्योंकि उनके लिए जरूरी नहीं था। हमारे लिए यह मौका बनाया गया और इसीलिए नवंबर की बजाय सितंबर में मीटिंग हुई। और जिस जितनी सारी बड़ी बातें कही उसको आप देखें एक तरह से ये एक व्यक्ति विशेष के लिए किया गया है, देश के लिए नहीं।
जी जी। जी।
जी।